अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आपको अपना जो smartphone है वो किसी को बेचना है, किसी को सेल करना है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे? तो I am pretty sure आप में से मोस्टली लोग अपने smartphone को फॉर्मेट करोगे और जिसे देना है, जिसे बेचना है, उसे दे दोगे। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आप भी ऐसा करते हो तो आप एक बहुत बड़ी मिस्टेक यानी कि बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आप सभी लोगों को पता है आजकल के स्मार्टफोनों में ऑलमोस्ट सभी लोग अपने Phone में पासवर्ड, फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट को सेव करके रखते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आप Phone को फॉर्मेट मार देते हो और फॉर्मेट मारने के बाद किसी को बेच देते हो, लेकिन उसके बाद भी अगर कोई भी यूजर आपके Phone के डेटा को रिकवर करके उसका मिसयूज करे तो आपको कैसा लगेगा? शायद आप यकीन नहीं मानोगे, लेकिन video को पूरा देखने के बाद आप यकीन जरूर मानोगे और शायद ये गलती भी बिल्कुल नहीं करोगे। तो भैया आज इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि एक smartphone को सेल करते वक्त यानी कि उसे बेचते हुए किसी को आपको उससे पहले अपने smartphone में क्या-क्या चीजें करनी चाहिए और ये चीजें आपको एक smartphone सेल करते वक्त जरूर करनी चाहिए। चलिए जानते हैं एक एक करके। Number one, backup your data. ये जो स्टेप है दोस्तों ये एक कॉमन स्टेप है और ऑलमोस्ट सभी लोग इस चीज को फॉलो करते हैं, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसके बाद जो नेक्स्ट चीज है दोस्तों, जो गलती करते हैं वो ये है कि Phone का डेटा एक बार बैकअप कर लेने के बाद, दूसरे Phone में ट्रांसफर कर लेने के बाद Phone के डेटा को वो मैनुअली डिलीट नहीं करते। तो यहां पर डेटा का बैकअप लेने के बाद आपके Phone के जितने भी डेटा है, फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट है, उन सभी को दोस्तों आपको मैनुअली डिलीट करना है। कुछ लोग सोचते हैं कि यार छोड़ो ना, मैनुअली डिलीट करने की क्या जरूरत है, इतना टाइम क्यों ले, हम सीधा फॉर्मेट मार देंगे, खत्म, डेटा खत्म। बट आपको ये गलती नहीं करनी है। नेक्स्ट है कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना। यस, बहुत से लोग अपने smartphone में फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट का बैकअप तो ले लेते हैं, लेकिन कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना भूल जाते हैं। इनफैक्ट बहुत से लोगों को कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना भी नहीं आता। तो सिंपली दोस्तों कॉन्टैक्ट का बैकअप लेने के यहाँ पर दो तरीके हैं। एक है गूगल सिंक की मदद से, दूसरा है दोस्तों आप जितने भी कॉन्टैक्ट हैं उन सभी को एक्सपोर्ट करके वी कार्ड फाइल बना के भी अपने कॉन्टैक्ट का बैकअप ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सिंपली Phone के सेटिंग्स में जाना है, वहां पर आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां पर आपको अकाउंट पे क्लिक करके वहां पर आपको कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा और उसकी मदद से आप कॉन्टैक्ट को सिंक कर सकते हो या फिर जितने भी Phone के कॉन्टैक्ट है दोस्तों उसे आप एक्सपोर्ट कर सकते हो अपनी जीमेल आईडी में, ताकि दोस्तों जब भी आप उस जीमेल आईडी को किसी दूसरे Phone में लॉगिन करोगे या फिर कह लो दूसरे Phone में जो भी नया Phone है उसमें लॉगिन करोगे तो वो सारे कॉन्टैक्ट दोस्तों अपने आप सिंक होकर आपके Phone में शो करने लग जाएंगे, यानी कि आपके कॉन्टैक्ट का दोस्तों बैकअप बन जाएगा गूगल में, है ना। दूसरा जो तरीका है दोस्तों वो है वी कार्ड फाइल को एक्सपोर्ट करके। सिंपली दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट में जाके वहां पर थ्री लाइन पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर सेटिंग्स में जाके वहां पर आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा और उस एक्सपोर्ट पे ऑप्शन पे क्लिक करके सिंपली एक वी कार्ड फाइल बन जाएगा। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो कॉन्टैक्ट है वो एक वी कार्ड के फाइल के रूप में आ जाएगा, जिसे आप फाइल मैनेजर में जाके दोस्तों वहां से इसे कॉपी कर सकते हो और सिंपली जिस भी Phone में आपको देना है दोस्तों, जिस भी Phone में कॉन्टैक्ट नंबर को इंपोर्ट करना है वहां पर जाके इसे पेस्ट कर दीजिए, वहां पर जाके इस फाइल को कॉपी कर दो और वहां से दोस्तों आप अपने Phone में सारे के सारे जो भी आपके Phone में यानी कि पुराने अपने Old Phone में जितने भी कॉन्टैक्ट थे वो सारे के सारे कॉन्टैक्ट दोस्तों आप एक नए Phone में इंपोर्ट कर सकते हो। आपको एक एक करके दोस्तों सेव करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अगला जो स्टेप है दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट या फिर कह लो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है दोस्तों, जो आपको एक Phone को सेल करते वक्त जरूर करनी चाहिए, वरना इससे ही दोस्तों आपका सबसे बड़ा नुकसान होगा।
वो है दोस्तों फाइल्स को ओवरराइट करना। अगर दोस्तों आप थोड़े से भी टेकी हो, आपको Technology के बारे में पता है, तो आपको शायद पता होगा कि दोस्तों जब भी आप अपने smartphone से या फिर कोई भी स्टोरेज डिवाइस से कोई भी फाइल, फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट को डिलीट करते हो तो वो जो डेटा है दोस्तों वो परमानेंटली वहां से डिलीट नहीं होता, बस गायब हो जाता है। और कोई भी दोस्तों सॉफ्टवेयर की मदद से, रिकवर सॉफ्टवेयर की मदद से उस डेटा को दोस्तों ईजिली रिकवर किया जा सकता है। सेम इसी तरह दोस्तों अगर आप अपने Phone में जो भी फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट रख रहे हो उसे डिलीट कर रहे हो तो किसी हैकर के पास या फिर कोई भी ऐसे यूजर के पास पहुंच जाए जिसको बहुत ज्यादा Technology के बारे में नॉलेज है और वो आपके Phone के डेटा को रिकवर कर ले, तो ऐसे में वो आपके डेटा का दोस्तों मिसयूज यानी कि गलत इस्तेमाल भी कर सकता है। तो इस चीज का सोल्यूशन क्या है, वो है दोस्तों ओवरराइट, यानी कि आपके Phone में जो भी डेटा पड़ा हुआ है उसके जो डेटा है आपने डिलीट तो कर दिया, लेकिन दोस्तों उसकी जो इमेज है वो अभी भी उस स्टोरेज डिवाइस में यानी आपके Phone में है। तो जब तक दोस्तों कोई दूसरा डेटा आके उसकी जगह ना ले लेगा दोस्तों, तब तक आपका डेटा इजीली रिकवर किया जा सकता है। तो यहां पर क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि दोस्तों उस डेटा को यानी कि आपका जो भी Phone में डेटा है उसकी जगह पर कुछ ऐसे फालतू के डेटा वहां पर स्टोर कर दे या फिर उसकी जगह पर रिप्लेस कर दे, जिससे दोस्तों कोई भी हैकर के पास Phone चले जाए तो वो डेटा रिकवर कर ले, तो वो आपका डेटा नहीं होगा, वो फालतू के यूजलेस डेटा होंगे। तो इसके लिए क्या करना है, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल स्टेप है। आपको प्ले स्टोर में जाना है और एक ऐप को डाउनलोड करना है जिसका नाम है दोस्तों श्रेडेड ऐप। या सिंपली आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन कर लीजिए और सिंपली यहाँ पर आपको कई सारे यहाँ पर एल्गोरिथम बताए गए हैं, जिन कोई भी एल्गोरिथम दोस्तों सेलेक्ट करके आप अपने Phone के डेटा को डिलीट कर सकते हो, या फिर आपके Phone में जो भी डेटा पड़ा हुआ है उसे आपने डिलीट तो कर दिया लेकिन ओवरराइट करना चाहते हो कुछ फाइल से, तो आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन की मदद से ईजिली ओवरराइट कर सकते हो। ओवरराइट करने के बाद दोस्तों कोई भी आपके डेटा को रिकवर नहीं कर पाएगा। यहां पर ये आपके डेटा को दोस्तों आपके Phone में जो भी फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट है उसे परमानेंटली डिलीट कर देगा। रुको रुको यार, अभी और भी स्टेप्स है जो आपको फॉलो करने होंगे। आपने Phone के डेटा को इरेज तो कर दिया कंप्लीटली, लेकिन इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है वो है दोस्तों नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा। देखो वो रेड कलर का, अगर ग्रे का है तो आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन रेड है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके आपको एक बेल आइकन दिखेगा, उस पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक करो। अगर आपके में पहले से ग्रे है तो बेल आइकन पर दबा के ऑल पे क्लिक करो। इससे क्या होगा, जब आप Phone को स्विच करोगे एक जगह से दूसरे Phone में जाओगे तो आप जब भी अपने Phone में सेम ईमेल आईडी लॉगिन करोगे तो मेरा जो चैनल है वो सब्सक्राइब हुआ होगा। तो आपको ऐसे नॉलेजेबल वाले वीडियोस यानी कि ऐसे यूजफुल वीडियोस आपके smartphone के बारे में, कंप्यूटर इंटरनेट के बारे में, उसकी जो वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आपको मिल पाएंगे। और अगर आपने ये स्टेप नहीं करना तो भैया इसमें आपका नुकसान है, बाद में बोलना मत मैंने बताया नहीं। अब ये जो सारे स्टेप है सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाने वाले, ये सारे स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपको अपने Phone के सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद वहां पर आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा या फिर गूगल का ऑप्शन मिलेगा। तो अकाउंट पे जाके दोस्तों वहां पर अपने अकाउंट को यानी कि आपने जो भी जीमेल आईडी अपने Phone में डाला था उस अकाउंट को दोस्तों सिंपली डिलीट कर देना है। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। ये सारी चीजें करने के बाद अब आपको जो नेक्स्ट स्टेप करना है वो है Phone को फॉर्मेट मारना। यस, Phone को फॉर्मेट मारना भी बहुत ही जरूरी है। तो यहां पर आपको Phone को फॉर्मेट मारने के लिए सिंपली Phone के सेटिंग्स में जाना है, वहां पर आपको सर्च करना है रीसेट या फिर हार्ड रीसेट, रीसेट सेटिंग। तो वहां पर आपको एक ऑल इरेज डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अपने Phone को हार्ड रीसेट यानी कि आपके Phone में जो भी फालतू के डेटा बचे होंगे वो सारे के सारे कंप्लीटली डिलीट हो जाएंगे। ये सारी चीजें करने का दोस्तों बस अब आपको क्या करना है, रिलैक्स रहना है, बिंदास रहना है, आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आप इसके बाद Phone किसी को भी सेल कर सकते हो, किसी को भी दे सकते हो। तो जानकारी अच्छी लगी video को लाइक कर देना, video को शेयर कर देना, क्योंकि नॉलेज शेयर करने से बढ़ता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ज्ञान दोस्तों आपको यहीं से मिलेगा, है ना। मेरा नाम है दोस्तों Manoj Saru और मिलता हूं मैं आपको एक और नए video के साथ। Bye bye.